आज का ये वीडियो है EAST INDIA COMPANY साल 1806 का कॉइन, जिसकी कीमत लगभग 10 करोड़ मिल सकता है ऐसी बताई जाती है। तो शायद बहुत से लोगों को इसके बारे में पता होगा और बहुत से लोगों को नहीं पता होगा। तो जिन लोगों को पता चल गया है Rice Puller के बारे में ये वीडियो होने वाली है, तो उनको भी कहूँगा कि ये वीडियो पूरा देख लो, क्योंकि मैं इसमें अपना एक्सपीरियंस शेयर करने वाला हूँ जो मेरे साथ हुआ है Rice Puller से रिलेटेड। और अवेयरनेस वीडियो भी है, आप लोगों को सीखने भी मिलेगा, समझने भी मिलेगा किस तरीके से मार्केट में क्या-क्या काम होते हैं और आज भी हो रहे हैं और काफ़ी टाइम से होते आ रहे हैं। तो <clears throat> जो लोग मेरे सब्सक्राइबर हैं ऑलरेडी, जो मेरे वीडियो देख रहे होंगे, जिन्होंने 8-10 वीडियो 15 वीडियो देख ली होगी, उनको ये पता होगा कि हम अपने चैनल से जो इन्फॉर्मेशन देते हैं वो प्रैक्टिकल होती है, यानी कि कोई हवाबाजी वाली बात नहीं, कोई फालतू ऐसी बातें नहीं करते हम जो ज़्यादा एक्साइटमेंट क्रिएट करे। जबकि मैं कोशिश ये करता हूँ कि वही इन्फॉर्मेशन दूँ, वही नॉलेज आप लोगों के साथ शेयर करूँ जो प्रैक्टिकल हो, चाहे उसमें आपको बहुत ज़्यादा पैसा कमाने का मौका दिखे या ना दिखे, लेकिन मैं प्रैक्टिकल बात इसलिए बताता हूँ ताकि जो बहुत लोगों के साथ हो रहा है, जो हम लोग के साथ भी हो चुका है, वो और लोगों के साथ ना हो, ठीक है। और न्यूमिस्मेटिक फील्ड में जो हम लोग काम अभी कर रहे हैं, ऑर्बिट न्यूमिस्मेटिक का जो ग्रुप बना रहे हैं, ख़ास करके मैं उनको चाहता हूँ कि ये सब बातें पता होनी चाहिए, क्योंकि हो सकता है उनके साथ अभी नहीं हुआ है, लेकिन इन फ्यूचर ये सब बातें उनके साथ भी हो सकती है। तो ये वीडियो बहुत लोगों को हेल्प करेगा Rice Puller से रिलेटेड, या और भी मैं कुछ चीज़ें बताऊंगा कि ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जिसका हज़ार हज़ार करोड़, दो दो हज़ार करोड़, पचास पचास हज़ार करोड़ तक की डील की बात की जाती है। कौन से ऐसे कॉइन्स होते हैं या कौन से ऐसे पुरानी मूर्तियाँ होती है, पुराने बर्तन होते हैं जो इतने दुर्लभ होते हैं या इतने रेयर होते हैं या इतने स्पेशल होते हैं, जिनकी कीमत हज़ारों करोड़ों में इसलिए होती है क्योंकि उसको नासा जैसी कंपनी भी बाय करने वाली है, ऐसा बताया जाता है। नासा जो सैटेलाइट्स वगैरह भेजती है उसकी बात चल रही है। तो ठीक है, टॉपिक को स्टार्ट करता हूँ। टॉपिक लंबा हो सकता है वीडियो, जो भी मुझे पता है मैं कोशिश करूँगा शॉर्ट में बताने की। हालांकि ये कहानियाँ इतनी है इसमें जो प्रैक्टिकल मेरे साथ हम लोगों ने 1.5 साल मैंने इसमें दिया है, तो जो लोग जानते हैं, मेरे करीब के लोग जो मेरे साथ जिनका उठना बैठना रहा है, आज नहीं कल वो जब वीडियो देखेंगे तो उनको शायद पता चलेगा कि हाँ ये बातें हुई थी। तो कैसा है, जब मैं 2000, मैंने एक वीडियो में बोला भी है, 2015-16 के बीच में जब मैंने एक बिज़नेस किया था, उस बिज़नेस में काफ़ी लॉस हो गया था मेरा। बिज़नेस किया था मैंने ब्रॉयलर पोल्ट्री फार्मिंग का, ठीक है, और उसमें अच्छा खासा जब लॉस हो गया था तो उसके बाद थोड़ा सा डिप्रेशन तो हो गया था मुझे, लेकिन साथ साथ हुआ ये प्रैक्टिकल पूरी हर बात मैं एकदम एक्यूरेट बता रहा हूँ ताकि आप लोगों को समझ में आए कि किसके साथ क्या हो सकता है, ठीक है। तो मैं ये अपने ऊपर से ही बता रहा हूँ, किसी की कहानी या कोई रिसर्च करके नहीं बता रहा हूँ मैं। तो हुआ ये कि उससे पहले मैं ये बातें सुन चुका था कि कुछ इस टाइप के पुराने सिक्के या बर्तन आते हैं जो करोड़ों में बिकते हैं। मैंने किसी को डिस्कशन करते हुए सुना था, जब मैं कहीं जॉब भी करता था उस टाइम पे मैंने सुना था ये बात। तो मैंने उस बात को सुन के एक बार शायद घर में आ, मेरी वाइफ से मैंने बोला था कि ऐसा कुछ होता है, ऐसा सुनने में आया है, लेकिन उस टाइम पे हम मैंने कभी उस, उतना ध्यान नहीं दिया। लेकिन उसके बाद हुआ ये कि जब मैं बता रहा हूँ, जब मैं लॉस कर गया था उस पीरियड में मेरे एक पार्टनर थे जो हम लोग फार्मिंग साथ में कर रहे थे, तो उनके कोई रिलेटिव जिनके पास एक वीडियो आई थी, और वीडियो थी एक पुराने गिलास की जो बना हुआ था, बहुत पुराने टाइप का गिलास था, जर इसमें कॉपर में बना हुआ गिलास था। तो वो गिलास का वीडियो इस तरीके से आया कि उन्होंने एक जगह एक टेबल पे वो गिलास रखा था और सामने कुछ Rice को रखा गया था, तो वो Rice को अट्रैक्ट कर रहा था वो, यानी कि ऑटोमेटिकली जब Rice रख दिए जाते थे उसके सामने तो धीरे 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 करके कुछ Rice उसकी तरफ, वो ग्लास की तरफ अट्रैक्ट हो जाते थे। तो लगभग चार इंच, छः इंच, आठ इंच की दूरी से वो खींच लेता था अपने तरफ। तो जब वो वीडियो आया तो मुझे उस बंदे ने बोला कि ये क्या चीज़ है भाई, बोले एक ने किसी ने भेजा है और बोले आप ज़रा पता करो ये है क्या। तो मैंने जब मैंने बोला हाँ इसके बारे में मैंने कुछ सुना है। तो फिर मेरे एक जान पहचान वाले को मैंने जब बताया उसको, तो उन्होंने बोला कि हाँ ये बोले इसमें ओरिजिनल भी आता है और डुप्लीकेट भी आता है, अगर डुप्लीकेट भी रहा तो आपका इसका कम से कम बीस पच्चीस लाख रुपए आराम से मिल जाएगा। तो भैया लॉस था कुछ दस पंद्रह लाख का, और यहाँ पे एक गिलास का हमें दिख रहा था पच्चीस लाख रुपया। तो बिज़नेस का लॉस तो एक झटके में रिकवर होने वाली बात थी, ठीक है, और भी मतलब पैसा बच ही जाता ऐसी बात थी, और ज़्यादा लोग इसमें हम लोग थे नहीं, दो तीन लोग ही थे। तो बहरहाल फिर आगे बात जब चली कि ओरिजिनल हुआ तो एक करोड़ का उसने बताया था, डुप्लीकेट हो तो पच्चीस लाख तो फिर भी मिल ही जाएगा। अब हम लोग तीन चार लोग थे उसमें। तो फिर मैंने वहाँ से फिर और लोगों से पूछना स्टार्ट किया। फिर मैंने एक बंदे से मिला जाके, ये भिवंडी की बात कर रहा हूँ मैं, कहीं बाहर नहीं गए, भिवंडी में ही फिर एक बंदा और टकराया मुझे।
तो उसको जब मैंने वीडियो बताया तो भाई साहब की एक्टिंग तो इस तरीके से थी कि वो होटल में हम लोग बैठे थे, तो सबसे पहले वो वीडियो जैसे ही ऑन हुई, थोड़ा सा चली, उसने वीडियो को पॉज किया, मेरा मोबाइल रख दिया जेब में, बोला बाहर चलो बाहर। तो मैं थोड़ा सा शौक था, एक बंदा जो मेरे साथ था वो भी थोड़ा सा शौक रिएक्शन दे रहा था कि ऐसा क्यों बोल रहा है ये। बाहर जाने के बाद फिर कोने में जाके खड़े हुए डिस्कशन होने लगा। बोले, पूछा उसने कहाँ से मिला है आपको, कैसे, मतलब क्या डिटेलिंग्स है इसकी। तो मैंने बताया ये मिला नहीं है लेकिन एक जगह है, और वो जगह थी यूपी में लखीमपुर खीरी। इसके ऊपर मैंने पहले भी बोल चुका हूँ, आज लेकिन खुल के पूरी चीज़ें बता रहा हूँ, क्योंकि ये सिक्का जो मैं दिखा रहा हूँ ये बहुत टाइम के बाद मेरे को मिला है मेरे घर से ही। तो आज मैंने सोचा कि क्यों ना इस पर वीडियो बनाई जाए, क्योंकि इस टाइप के जो सिक्के थे ना, इस कहानी में आपको पता चलेगा कि क्यों फिर इस टाइप के सिक्के हम लोगों ने लिए थे, वो मैं बाद में बताऊंगा, ठीक है। तो अब वहाँ से वो ग्लास की कहानी स्टार्ट हो गई। अब उन्होंने फिर मुझे जो बोला होटल के बाहर खड़े रह के, उन्होंने बताया कि भैया इसका आपको लगभग 25 करोड़ मिलेगा अगर ये ओरिजिनल हुआ तो, और डुप्लीकेट भी हुआ तो 2 से 5 करोड़ वैसे भी मिल जाएगा, और जहाँ बोलोगे वहाँ पेमेंट मिलेगा, वाइट बोलोगे वाइट मिलेगा, ब्लैक बोलोगे ब्लैक मिलेगा। तो मैं भी थोड़ा सा शौक था कि भाई ऐसा भी कुछ होता है, क्योंकि मैंने सुना हुआ था ना, मैंने बताया पहले जहाँ पे मैं जॉब करता था तो वहाँ पे आ, मैंने ये बात सुनी थी। हालांकि वो आ, अच्छी जॉब थी, बैंक से रिलेटेड कोऑपरेटिव सोसाइटी थी, उसमें मेरा जॉब था। तो वहाँ पे ये बातें होते हुए सुनी थी, ऐसा नहीं कि मतलब कोई भी ऐरे गहरे लोगों ने बात की थी। तो मुझे ऐसा लगा कि शायद ये चीज़ हो सकती, क्योंकि उन लोगों ने ये बताया था कि उसका सौ सौ करोड़, दो दो सौ करोड़, पाँच पाँच सौ करोड़ मिलता है। तो अब मैंने फिर अपने लोगों को बताया कि भाई एक और आज नई कहानी पता चली है, उसकी कीमत 1 करोड़ नहीं है, 25 करोड़ के करीब है। तो सबका मतलब होश ठिकाने नहीं थे। <laughs> हंसी आती है याद करके। तो उस टाइम पे फिर हुआ ये कि रात में मीटिंग्स चलने लगी, बातें होने लगी, क्या करेंगे कैसा करेंगे। अब प्लान होने लगा तो पता चला कि उसको लाने के लिए कम से कम 3 से 4 लाख रुपए का खर्चा है। अरे बाप, अब बोले ये 3 से 4 लाख कहाँ से लाया जाए। <clears throat> तो इत्तेफाक से मेरे एक पहचान वाले थे जो पोल्ट्री से रिलेटेड ही बंदे थे, मैं किसी का नाम नहीं लूँगा यहाँ पे, लेकिन वो जब हो सकता है वीडियो सुने तो समझ जाएंगे। तो उन्होंने मेरे साथ तो पोल्ट्री में बिज़नेस किया था, मतलब वो बायर थे, मेरा पोल्ट्री का जो माल रेडी होता था वो लेते थे। ऐसे बहुत सारे बायर थे, उसमें से एक बायर वो भी थे।
तो मैं ऐसे सोच के निकला कि चलो इनके पास जाता हूँ और ये चीज़ बताता हूँ, क्योंकि वो थोड़े से एजुकेटेड फैमिली से भी हैं और मैंने जब उनके साथ बिज़नेस किया हुआ था तो मुझे पता था कि उनका काम करने का तरीका थोड़ा अच्छा है, मतलब कि प्रॉपर वे में वो बिज़नेस डील करते थे मेरे साथ और अच्छे मशवरे भी देते थे। तो उस बेस पे मैंने सोचा इनके पास जाता हूँ, अगर वाकई में कोई ऐसी चीज़ होगी तो ये बताएंगे और हो सकता है कुछ रास्ता बन जाए। तो जब मैं उनके पास गया तो इत्तेफाक देखिए कि उन्होंने जब मेरे से वो वीडियो वगैरह देखा तो डायरेक्टली उन्होंने एक को फ़ोन किया, इंदौर का कोई बंदा था, और नहीं इंदौर का नहीं भिवंडी का ही कोई बंदा था, उसको उन्होंने, वो उनके वहाँ पे मैनेजर रह चुका था, उनके जहाँ पे जो उनका शॉप है उसमें वो मैनेजर था। तो वो मैनेजर को फ़ोन किया, बोले अभी तुरंत आप मेरे ऑफिस पे आओ। तो वो बंदा भी आ गया ऑफिस पे। अभी तक इन्होंने मुझे रिवील नहीं किया कि ये है क्या क्या नहीं है, लेकिन इन्होंने इतना बताया <coughs> कि ऐसी कोई चीज़ मेरे को मेरे मैनेजर ने बताई हुई है, तो उसको बुला के हम ये चीज़ बताते हैं, हो सकता है वो बता दे हमें कि एक्चुअल ये है क्या। तो फिर वो दस पंद्रह मिनट में बंदा आ गया और आने के बाद उसने फिर इंदौर फ़ोन लगाया। अब इंदौर फ़ोन लगाने के बाद जो सामने वाला था उसको WhatsApp पे वीडियो भेजा गया, तो उसने तुरंत बोला कि भैया ये तो बहुत भारी चीज़ आपको मिली है, बहुत पावरफुल चीज़ मिली है और अगर ये हमको मिल जाती है तो हमारे पास इसका बायर अवेलेबल है। शायद उसने भी पचास या सौ करोड़ की बात कर दिया था उस टाइम पे। <clears throat> तो ये बात एक करोड़ से होते होते पच्चीस करोड़ पे गई, पच्चीस करोड़ से पचास या सौ करोड़ पे चली गई। अब यहाँ से ऐसा हुआ कि वो भी हमारे टीम में शामिल हो गए, लेकिन अब फिर मैंने उनको बताया कि अब इसको लाना है और लाने के लिए इतना खर्चा है। तो दो उधर पे आइटम थे, दो आइटम का उन्होंने कुछ शायद चार साढ़े चार लाख बोला था। तो हम लोगों ने सोचा दो में से एक भी मिल गया तो इनफ है, दो की क्या बात है, क्योंकि उन्होंने एक सिक्का बताया था इस टाइप का जो मैं अभी दिखा रहा हूँ और एक गिलास दिखाया था। तो दोनों आइटम अप्रूव्ड थे, यानी कि बायर लोगों ने कहा था दोनों में से जो भी मिल जाए लेके आ जाओ, उसका बोले हम आपको डीलिंग करवा के देंगे। <clears throat> अब बात ये हुई कि इसमें ऐसा होता है ना कि कुछ पढ़े लिखे लोग भी आप लोगों के साथ टकराते हैं और जो आपको नहीं समझ में आता है कि ये लोग भी फ्रॉड आपके साथ कर रहे हैं, ठीक है। तो बहुत ऐसे चालाक लोग होते हैं इसमें इसमें <clears throat> जो बराबर उनको पता होता है कि किसके साथ क्या बात करनी है, यानी वो आदमी देख के बात करते हैं और आदमी देख के अमाउंट बताते हैं वो लोग, ठीक है। अब देखिए आगे क्या हुआ। फिर अब इसकी डीलिंग के लिए जो सामने वाले जो थे, जो लखीमपुर से थे, वो तो सबसे मैं कहूँगा कि चालाक लोग थे, बिकॉज़ वो बन रहे थे गरीब, एक्टिंग कर रहे थे कि हम तो बहुत गरीब गांव के देहात के लोग हैं, ये चीज़ हमारे पास है भैया, हमको बोले बस इतना पैसा चाहिए लेकिन हमारे गांव में हमारे घर पे चाहिए, ठीक है। तो अब जब मैंने और इंक्वायरी करना स्टार्ट किया तो मुझे किसी बॉम्बे के किसी बायर ने, जो एक अच्छे इंसान थे, बायर नहीं कहूँगा, वो भी इस फील्ड में कोशिश में थे कि कहीं से कोई चीज़ मिल जाए, तो उनका एक एक्सपीरियंस रहा था। उन्होंने मुझे कहा कि फैज़ान आप उधर पे मत जाना, लखीमपुर साइड में, वो बॉर्डर वॉर्डर में, एक्चुअली बोले उधर पे जाओगे तो बोले वो फ्रॉड लोग होते हैं वहाँ पे, और वहाँ से बोले होता ये है कि वो पैसा वैसा छीन लेते हैं, जो भी चीज़ें हैं मतलब आपके पास से ले लेंगे और वो सामान वामान मिलेगा नहीं आपको। लेकिन हुआ ये था कि भाई यहाँ पे जो सोर्स, जिस सोर्स से हमें ये बातें मिल रही थी, तो उन्होंने बोला यार ऐसा कुछ भी नहीं है, आ, अपने को खाली जाना है, उनके वहाँ पे चेक करना है सामान और लेके आना है। तो अब हम लोगों ने प्लान किया कि भाई ठीक है रिस्क ले लेते हैं, तो वो बात को अवॉइड किया मैंने। हालांकि मैंने बताया था, जो पैसा देने वाले थे उनको बताया था कि ऐसी ऐसी बात भी सुनने में आई है, लेकिन मैं बोला हम लोग जा रहे हैं, तो उन्होंने भी मना नहीं किया। और लगभग वो बंदे ने मुझे 3 लाख रुपया कैश हैंड किया था, जिसमें हमारी डील ये हो गई थी कि अगर वो चीज़ आती है, बिकती है, तो आप एज अ इन्वेस्टर हो इसमें, तो कुछ परसेंट आपके होंगे, शायद 40% ऐसा कुछ बोला गया था उसमें, बाकी 60% में हम लोग सब थे, या 40% उनका था, 40% में हम इधर पे सब लोग थे जो लाने वाले थे जा कर के, और 20% शायद जो बायर वायर था उसका कुछ। मीडिया भी होती है ना, ये मीडिया ही थी हम लोग, इसमें मीडिया बोला जाता है, मीडिएटर को मीडिया वर्ड यूज़ किया जाता है इसमें। तो भाई मीडिया जो थी इनका भी था, फिर बायर का था और इन्वेस्टर का था, ऐसे करके कुछ 3 पार्ट बने थे। तो यहाँ से कहानी और जर्नी स्टार्ट हुई। फिर हम लोगों ने प्लान किया अब जाना है, जाके लेके आना है, काम हो जाएगा अपना। <clears throat> तो अब यहाँ से जब निकले, वीडियो लंबी हो सकती है, लेकिन आप लोग जो लोग पूरा समझना चाहते हैं प्रैक्टिकल में क्या-क्या होता है, तो उनको मैं कहूँगा पूरा वीडियो ज़रूर देखो, ताकि मैं आपको वो चीज़ से आगाह करूँ जो मार्केट में आज भी फ्रॉड किया जा रहा है। और आज भी लोग जो मेरे उस पीरियड में जो मैंने 1.5 साल घूमा और उसके बाद ये हट गया, मैं समझ गया था, क्योंकि मुझे समझ में आ गया था कि सिर्फ इसमें टोपी घुमाने का काम है, तो मैं हट गया था वहाँ से। अच्छा, मैं कोई भी काम करता हूँ ना, मेरा काम करने का तरीका ये है, जब तक उसके डेप्थ में नहीं जाता हूँ तब तक मैं वो काम से या तो हटता नहीं हूँ, या उसमें से मैं मतलब उसको छोड़ता नहीं हूँ, ऐसे बोल लो आप। अब मैंने काम पोल्ट्री का भी इसलिए छोड़ा था कि उसमें भी समझ में आ गया था कि इसमें ऊपर साइड में माफिया लोग बैठे हुए, पोल्ट्री के माफिया हैं, बड़े-बड़े जाइंट, कंपनी का नाम नहीं लेंगे, जो छोटे मोटे फार्मर्स को कभी टिकने नहीं देंगे, ठीक है। उनका एक पैटर्न बन चुका है, तो वो पैटर्न पे वो लोग चलते हैं और हर साल में एक या दो बार ऐसा कुछ रेट्स गिरा देते हैं और ऐसा कुछ मार्केट में हो जाता है जिस वजह से पोल्ट्री फार्मर जो होता है वो लॉस में आ ही जाता है, जो इंडिविजुअल लेवल पे करता है। तो उसको छोड़ने के बाद जब ये फील्ड में जब हम घुस रहे थे तो मैं तो ऑनलाइन भी चेक कर रहा था, क्योंकि मेरा आईटी प्रोफेशन भी है और कहीं ना कहीं मैं रिसर्च कर रहा था। 2015-16 की बात है ये। उस टाइम पे मुझे कोई ख़ास डेटा नहीं मिल रहा था फ्रॉड या स्कैम के बारे में। ज़्यादातर ओ एल एक्स वगैरह पे कॉइन्स देखने मिलते थे, आज भी देखने मिलेंगे आपको। और कुछ वेबसाइट्स पहले की भी थी। ये जो मैं दिखा रहा हूँ ये भी वेबसाइट 2014 का वेबसाइट है। इस पर वो नंबर डाला हुआ है, चार सिक्के रखे हुए हैं और लिखा हुआ है कि Saraswati Om Durga Hanuman coin without damage coin for sale only gen genuine buyer call, number दिया हुआ है और EMAIL ID दिया हुआ है। तो ये 2014 का इसका यहाँ पे लिखा हुआ है ना, 28 जून 2014। तो इस टाइप के बहुत सारे कंटेंट मिलते थे ऑनलाइन में, वेबसाइट पे जा कर के। यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियो मिलते थे जो टेस्टिंग से रिलेटेड होते थे, यानी कि उसको चेक करने वाले वीडियो होते थे, ना कि उसके बारे में कोई अलर्ट कर रहा होता है। इस टाइप का कोई वीडियो 2015-16 में मुझे नहीं मिला था, ठीक है। 15 का एंड ही था, 16 भी नहीं था, मेरे ख्याल से 15 के एंड की बात थी ये। तो उसके बाद हुआ ये कि अब फाइनलाइज हो गया, जाना था तो हम यहाँ से निकले। उन्होंने फोर व्हीलर दी, हम लोग छः लोग यहाँ से निकले थे और जाना था लखीमपुर खीरी, वहाँ से सामान लेके आना था पैसा दे के। तो हम यहाँ से निकले छः लोग, छः या पाँच लोग हम लोग निकले। उनके दो लोग, उनका मैनेजर भी था, उनका ड्राइवर भी था और हम लोग तीन लोग और थे, हाँ टोटल पाँच लोग गए थे यहाँ से। तो एक्स यू वी थ्री हंड्रेड शायद गाड़ी थी जिसको हम लेके यहाँ से पहली पहला ट्रिप हमारा इस तरीके से हुआ। तो भैया पहले तो हम गए बाराबंकी, जब पहुँचे तो वहाँ होल्ड किया, हम लोग रुके, क्योंकि पहले बात हुई थी सीतापुर में डील होगी। तो वहाँ पे हम लोग वो लखनऊ में जो दरगाह है वारिस बाबा की, जो देवा शरीफ जिसको बोला जाता है, तो वहाँ पे हम लोग नाइट स्टे किए थे। और फिर उन लोगों से कांटेक्ट किया तो उन लोगों ने बोला नहीं हम लोग थोड़ा वहाँ नहीं आ सकते, आपको लखीमपुर आना पड़ेगा। तो हम वहाँ से नेक्स्ट डे लखीमपुर गए। अब लखीमपुर जाने के बाद फिर पता चला, पहले बाराबंकी रुके थे, फिर सीतापुर गए, सीतापुर से लखीमपुर गए। लखीमपुर जाने के बाद बोल रहे कि वो आपको पर्टिकुलर गांव में अंदर कहीं जाना पड़ेगा। तो अब यहाँ पे हम अलर्ट हो चुके थे कि भाई ये अब सिटी से होते होते अब ये अंदर गांव में लेके जाने की बात कर रहे हैं। तो फिर भी मेरे बोलने पे मैंने हिम्मत किया था, ड्राइवर उनका था और उनका मैनेजर तो मना कर रहा था भाई मत चलो मत चलो, बहुत अंदर बोल रहे हैं, डील करने तो बाहर की बात हुई थी।
तो मैंने बोला यार चलो जाके आते हैं, क्योंकि उसमें से एक बंदा जो था वो ऐसा बता रहा था हम लोग के ग्रुप में कि वो बोले यार नॉर्मल लोग हैं, चलो अभी इतने दूर आए तो जाके आते ही है। हालांकि वो बंदा भी फ्रॉड नहीं कर रहा था, लेकिन एक उसने अपना ओपिनियन रखा और मैं भी, हम लोग भी यही सोच रहे थे जब इतने दूर से आए और काम करने और अब नहीं जाएंगे थोड़ा सा सोच के तो फिर मतलब क्या आएगा। अब फिर वहाँ गए तो तमाशा थोड़ा सा इस तरीके से सीन क्रिएट हुआ कि उसमें से जो बंदा मिलने आया हम लोगों को, वो बोलता है कि जिसका सामान है वो सामान चेक करने के लिए फ़लाँ और अंदर गांव में बुला रहा है और उसने कहा है कि अगर वहाँ पे चेकिंग होगी तो वो सामान देगा। तो हम लोग शायद दो या तीन दिन स्टे किए थे ये सोच के कि वो लोग मान जाएंगे और चीज़ को कम से कम होटल तक लेके आएंगे या ऐसी जगह पे लाएंगे जहाँ पे आराम से हम लोग उसको चेक कर सके। <clears throat> तो लेकिन ऐसा हो नहीं पाया। दो तीन दिन के बाद इंतज़ार के बाद भी वो लोग आए नहीं और हम लोग फिर रिटर्न होना पड़ा। अब रिटर्न होने के बाद फिर प्लानिंग हुई कि अब क्या किया जाए, कैसे किया जाए। तो इत्तेफाक से देखो वो जो फ्रॉड करने वाले लोग होते हैं ना, उनके पास हमारे ग्रुप के सब लोगों का नंबर वो दो तीन दिन के पीरियड में जा चुका था, बिकॉज़ हर आदमी अपने अपने नंबर से उनको फ़ोन लगाता था, वो लोग उठाते नहीं थे, फिर कभी कभी उठा लेते थे, फिर बात थोड़ी सी करके फ़ोन रख देते थे। तो इस तरीके से हम लोग के छः सात लोगों का सबका उनका कॉन्टैक्ट डिटेल वहाँ पे जा चुकी थी। तो अब हुआ ये कि वहाँ से रिटर्न आने के बाद फिर से एक बंदे ने वहाँ से वीडियो भेजा उसी ग्रुप के, हमारे ग्रुप के एक बंदे को, और फिर कहा कि भैया ये अभी वीडियो जो मैं आपको भेजा हूँ वही सेम चीज़ आपको मैं लखनऊ तक ला के दूँगा, ठीक है, प्राइस लेकिन थोड़ी सी बढ़ जाएगी, लेकिन आपको लखनऊ तक मैं ला के दूंगा हंड्रेड परसेंट मेरी श्योरिटी पे, जो होटल में बोलोगे वो होटल में ला के दूंगा। तो अब मेरे साथ जो एक साथ वाले थे जिनको ये बात उसने किया, वो बहुत एक्साइटेड हो गए। अब उन्होंने कहा कि यार अभी अपने को तो फास्ट जाना पड़ेगा, गाड़ी से जाएंगे तो दो दिन लगेगा। तो वो भाई साहब ने, हम लोग तीन लोग यहाँ से निकले थे, उन्होंने एरोप्लेन के टिकट्स बुक करवा दिए। एयर इंडिया से हम लोग गए थे यहाँ से, इंडिगो इंडिगो सॉरी इंडिगो जेट से हम लोग यहाँ से गए थे। तो अब मैं तो इसको बोल रहा था कि भाई देख, ये मेरे को थोड़ा बहुत समझ में आ गया था। मैं बोला इतना पैसा डालने के बजाय ट्रेन व्रेन से चले जाते, कोई दिक्कत। अरे नहीं यार भाई, बोले वो बहुत इमरजेंसी है, नहीं तो फिर वो चीज़ उसके पास से चली जाएगी, ऐसी कुछ कहानी उसने उसको बोल दिया था। तो वो फिर उसने कुछ पच्चीस हज़ार या तीस हज़ार रुपया <clears throat> में तीन लोगों का टिकट बुक कराया उसने। अब जब तक हम लोग बॉम्बे में यहाँ पे एयरपोर्ट पे थे तो वहाँ तक उनका कांटेक्ट हो रहा था और हम लोगों ने बोला था अब बस हम लोग प्लेन में जा रहे हैं और दो से तीन घंटे में हम लोग पहुँच जाएंगे, आप भी वहाँ से पहुँच जाओ। तो उसने हाँ हाँ किया। अब यहाँ से जैसे ही हम लोग प्लेन में बैठे और वहाँ पे उतरे, एयरपोर्ट पे उतरे लखनऊ में, तो लखनऊ पे फिर उतरने के बाद जब फ़ोन लगाया गया तो सामने वाले का फ़ोन स्विच ऑफ। सेम वही कहानी जो पहले हुई थी, पहले भी ऐसे ही हुआ था, हम लोग को बुलाया गया, बुलाने के बाद फ़ोन उनके स्विच ऑफ आने लगे।
तो ये स्विच ऑफ करने का एक तरीका होता है, ये लोग जानबूझ के ये मेंटालिटी के साथ खेलते हैं, ठीक है। क्या मेंटालिटी के साथ खेलते हैं, चेक करते हैं लोग कि सामने वाला कितना एक्साइटेड है, सामने वाला रुकता है कि नहीं रुकता है, क्योंकि इनको भी डर रहता है ना कि कोई मतलब ऐसे तो नहीं कि हम लोग को पकड़ ले, तो ये लोग ये चीज़ के लिए भी डरते हैं। अब फ़ोन स्विच ऑफ होने के बाद हम लोगों ने लखनऊ में फिर एक रूम लिया। हम लोग सुबह ही पहुंच गए थे, दोपहर में पहुंच गए थे हम लोग, ढाई घंटे में फ़्लाइट पहुंचा दी थी। हम लोग की फ़्लाइट शायद यहाँ से दस साढ़े दस बजे की थी, तो एक एक बजे के करीब हम लोग पहुंच चुके थे। और फिर जब हम लोगों ने रूम लिया तो फिर फ़ोन लगा रहे हैं, लग नहीं रहा है, बंद आ रहा है, बंद आ रहा है। शाम में आई थिंक सात आठ बजे के टाइम पे सामने वाले का सामने से फ़ोन आया, उसी बंदे को फ़ोन आया तो इसने फ़ोन उठाया और बात हुई तो बोले मुझे पुलिस ने पकड़ लिया है रास्ते में, और बोले अब वो लोग इतना पैसा मांग रहे हैं, कुछ बीस हज़ार पाँच हज़ार ऐसे कुछ अमाउंट उसने बोला था। तो बोले ये अमाउंट भाई साहब दे दो तो मैं लेके पहुंच जाऊंगा। तो देखो अब ये लोग जो है ना इस तरीके से खेलते हैं कि देखते हैं ये लोग कि आदमी अगर ज़्यादा नहीं तो कम से कम दस बीस पच्चीस हज़ार में ही कट जाए, ठीक है। तो ये ट्रिक भी ये लोग लगाते हैं। तो वैसे ही जैसे ऑनलाइन में आप देखते हो जो सादे कॉइन्स है, नॉर्मल कॉइन्स है, उनकी प्राइसिंग आपको लाखों में सुनने मिलती है। तो ये ऑनलाइन में फ्रॉड होता है इस तरीके से। और फिर जब आप उनसे सेलिंग की बात करते हो तो वो लोग आपसे हज़ार दो हज़ार किसी किसी से पचास हज़ार भी ले लेते हैं। तो जब आदमी फंसता है तो देते ही जाता है। एक वीडियो मैंने डाला हूँ, उसमें उन्होंने बताया था कि कैसे कॉइन सेलिंग के चक्कर में नाइन्टी फाइव थाउजेंड उन्होंने पे कर दिया था। पहले दस हज़ार दिया, फिर शायद दस बीस हज़ार ऐसे करते करते चालीस पचास हज़ार दे दिए थे। फिर लास्ट में उन्होंने ये बोला कि भाई आप फाइनल आपको पेमेंट जाने वाला है, ऐसे कुछ बता के, अगर नहीं दोगे तो ये चालीस पचास हज़ार भी आपका नहीं मिल पाएगा आपको। तो वो बंदे ने फिर और चालीस पचास हज़ार बाइक वाइक बेच के डाल दिया था, लेकिन उसको फिर कुछ नहीं मिला। तो <clears throat> ये ऑनलाइन में होता है फ्रॉड। और ऑफलाइन में भी इस, इसी तरीके से छोटे से छोटे लेवल का भी हज़ार हज़ार रुपये का भी फ्रॉड होता है इसमें। मैंने यहाँ तक देखा हज़ार हज़ार रुपये का भी फ्रॉड होता है, क्योंकि इसमें छोटे लेवल के लोग भी लगे हुए हैं जिनका समझ लो आ, महीने की कमाई दस बीस हज़ार ही होगी, ऐसे लोग भी इस चक्कर में फंसे हुए, और ऐसे लोग भी इसमें आते हैं जिनकी करोड़ों की कमाई है, क्योंकि पैसा सबको फास्ट कमाना है, ये एक ट्रेंड है मार्केट का। और अगर बस कोई चीज़ ऐसे मिल जाए और उससे पैसा बन सकता है तो कोई ना कोई ट्राई करता ही है। तो बात ये हुई, फिर वो उसने इस तरीके से बोला तो मैंने तो उसको बोल दिया भाई एक रुपया नहीं देना, जो वो मांग रहा है, पुलिस वुलिस पकड़ी है, उसको बोल देना कि ला सकता है तो ले आ, कल तक हम लोग रुके हैं, अदरवाइज़ हम लोग यहाँ से चले जाएंगे। तो हुआ ये कि इसी ने जो टिकट एयरप्लेन की हमारी बुक करवाया था, ये जो फ्रेंड थे हमारे ग्रुप में, उन्होंने खुद सामने से बोल दिया कि भाई ये आएगा नहीं, फ्रॉड कर दिया है, अपन यहाँ से अब निकल जाते, कोई रुक के मतलब नहीं आएगा। तो हम लोग फिर रिटर्न जो आए थे बस से आए थे। लखनऊ से दो से तीन बार बस बदलनी पड़ी थी मेरे ख्याल से। एक बार झांसी उतरे थे, फिर झांसी से एक बस पकड़ के <laughs> बहुत मतलब यादगार सफ़र रहा वो। और ऐसे करते करते फिर हम लोग भिवंडी पहुँचे थे वापस। तो दो ट्रिप हमारी फेल हो चुकी थी। अब हुआ ये कुछ दिन के बाद फिर वो लोग कांटेक्ट में ही थे। अब हम लोग भी थोड़े बहुत उनसे बात करने में चालाकी तो आ ही गई थी। तो हम लोग उनको क्लियर कट बोल दिए थे कि भाई अगर तुम लोग ला के दे सकते हो तो बुलाना, नहीं तो फ़ोन करना नहीं, ना वीडियो भेजना आप लोग। फिर ऐसे ही घूम फिर के ग्रुप के कोई और एक दो लोग थे जो थोड़े एजेड थे, यानी कि पचास प्लस उनकी एज होगी। तो उन लोगों ने फिर बताया कि वो बंदा बोले हमारे कांटेक्ट में है और हम लोग कंफर्म बोले लेके आएंगे, ये हमारा कंफर्म है, और अगर आप लोग हमारे साथ जुड़ते हो तो आप लोगों को थोड़ा बहुत पैसा देना पड़ेगा, तो हम लोग मिलके फिर लाएंगे। सॉरी थोड़ा नहीं, उन्होंने ये कहा कि वो पैसा आपको पूरा देना पड़ेगा तो हम मिलके ला सकते हैं, लेकिन बोले गारंटी है सामान मिल जाएगा, अ, हमारे साथ चलोगे तो सामान कंफर्म मिल जाएगा। तो बहुत कुछ डिस्कस होने के बाद फिर फाइनलाइज हुआ। तो वो बंदे ने जो इन्वेस्टर थे, सब हम लोग मिलते ही थे वो टाइम से, एक दूसरे से बात होते ही रहती थी, क्योंकि ये फील्ड में उतर गए थे। तो ये होते होते तीसरी ट्रिप आते आते समझ लो छः सात महीना गुजर चुका था। तो फिर डिसाइड हुआ कि अब ट्रेन से जाएंगे, और हम लोग चार लोग गए थे यहाँ से। तो तीन साढ़े तीन लाख रुपया उन्होंने कुछ मुझे दिया था, और वही बातें तो पहली वाली थी जो डील हम लोग की थी तीन चार लाख पाँच लाख की, जिसमें दो सामान लाना था हम लोगों को। तो अब यहाँ से जब हम लोग चार लोग गए, यहाँ से ट्रेन से हम लोग वाया गए, वहाँ जाने के बाद सीतापुर उतरे। सीतरा सीतापुर में नहीं, डायरेक्ट शायद वहाँ से लखीमपुर गए थे, सीतापुर नहीं, फर्स्ट ट्रिप में सीतापुर रुकना पड़ा था। लास्ट ट्रिप में डायरेक्ट हम लोग लखीमपुर पहुँचे थे। लखीमपुर पहुँचने के बाद जो हमारे साथ दो लोग थे, उसमें से एक जो चाचा थे वो काफ़ी एग्रेसिव टाइप का बिहेव कर रहे थे, मतलब कि साला बोले अपन लेके ही आएंगे, जहाँ बोलेगा वहाँ चले जाएंगे और लेके आएंगे। और मेरे को भी थोड़ी हिम्मत मिली कि कोई चलो बोल रहा है इस तरीके से तो जाएंगे, इस बार तो लेके ही आएंगे कैसे भी, ठीक है। तो फिर वो जहाँ जहाँ बोलते गए हम लोग जाते गए, रिक्शा हम लोगों ने कर ली थी। तो मुझे जहाँ तक याद आ रहा है कोई डकरिया चौक ऐसा कोई चौक था वहाँ लखीमपुर से, और वहाँ रोड वोड बन रही थी वो टाइम पे, और बहुत गांव टाइप का था। और अंदर जाने के बाद फिर वहाँ पे एरिया जो लगा वो मुस्लिम एरिया था। हालांकि वो लोग जो बात कर रहे थे वो नॉन मुस्लिम बन के आ, बात कर रहे थे हम लोगों से। वो एरिया जो छोटा सा गांव था, ये समझ के चलो पाँच छः किलोमीटर अंदर जाने के बाद आ, कुछ कुछ घर वहाँ पे नज़र आते थे। लेकिन वहाँ एक छोटी मोटी शायद मस्जिद भी थी या दरगाह थी, और कुछ घर थे वहाँ पे।
बीस पच्चीस पचास घर के से ज़्यादा नहीं होंगे, लेकिन कुछ घर थे वहाँ पे। तो वहाँ जब हम लोग पहुँचे तो फिर हुई कहानी स्टार्ट, एक्चुअल कहानी, प्रैक्टिकल कहानी। कहानी यानी कि एक्चुअल सामान फिर हम लोगों को देखने मिला। और जो वीडियो में उन लोगों ने हम लोगों को भेजा था टेस्टिंग, इसमें टेस्टिंग होती है हर सामान की, बहुत सारे वीडियो आपको मिल जाएंगे। ओरिजिनल बोले आरपी, इसको आरपी बोला जाता है, राइस पुलर, शॉर्ट फॉर्म में आरपी बोलते हैं इसको। और इसमें ओरिजिनल डुप्लीकेट दोनों चलता है। तो ओरिजिनल अगर आरपी होगा तो उसकी टेस्टिंग अलग है, डुप्लीकेट होगा तो उसकी अलग है, ठीक है। तो टेस्टिंग में बेसिकली ये बोला जाता है कि चावल रखिएगा चार छः इंच दूरी पे, वो चावल को खींच लेगा। फिर चावल खींचने के बाद वही चावल को दूसरे चावल के सामने रखिए, तो जो खींचा हुआ पहला चावल है उसमें इतनी पावर आ जाएगी कि वो दूसरे चावल को भी खींच लेगा। तो इस टाइप से अगर टेस्ट होता है तो समझ जाना ओरिजिनल आरपी है। इसके अलावा आप उसके सामने अगर पुराने बैटरी सेल वाला बैटरी टॉर्च जिसको बोलते हैं, वो अगर ऑन करके रखोगे तो वो टॉर्च को बुझा देगा, बस्ट कर देगा एक टाइप से, और अंदर के जो सेल है वो सेल पानी छोड़ देंगे। यानी इस टाइप से इतनी पावर उसमें होगी कि वो बैटरीज़ को डैमेज कर देगा। तो ये भी एक टेस्टिंग का तरीका है। फिर निडल से टेस्ट किया जाता है, धागा बांध के निडल उसके नज़दीक आप ले जाओगे, सुई जिसको बोलते हैं, तो वो निडल को टच होने नहीं देगा, एंटी आयन का काम करेगा। जैसे मैग्नेट का जो दो पोल होता है, सेम सेम पोल अगर हम लेके जाते हैं तो कहीं ना कहीं एक दूसरे को मैग्नेट वो टच करने के बजाय दूर फेंक देता है। तो सेम उसी तरीके से नीडल को वो दूर फेंकता है। ये भी एक टेस्टिंग होती है उसमें। और फिर उसके बाद जो राइस होता है, वो जो राइस टच किया हुआ होता है उसको अगर आप हाथ से अगर थोड़ा सा ही ताकत लगा के दबाओगे तो वो पाउडर हो जाता है, क्योंकि बोले उसके अंदर का कार्बन वार्बन पूरा ख़त्म हो जाता है। इस बेस पे ये सब टेस्टिंग है। तो जिस जितने दूर की जितने दूर से वो खींचेगा उतनी ज़्यादा उसकी एक एक इंच की वैल्यू हज़ार हज़ार करोड़ में बढ़ जाती है, ठीक है। इस तरीके से उसमें बताया जाता है। छः इंच से खींच रहा है तो मान लो अगर हज़ार करोड़ में बोला गया है तो अगर सात इंच में खींचेगा, सात इंच की दूरी से अगर खींचेगा तो फिर सीधा दो हज़ार करोड़ पे बात चली जाएगी। तो ऐसी बहुत सारी बातें उसमें होती थी। तो बहरहाल हम लोग का ऐसा भी नहीं था, हम लोग वो सौ करोड़ का माइंड में लेके चल रहे थे, लेकिन वो हज़ारों करोड़ की बातों में नहीं जा रहे थे हम लोग। तो अब ठीक है, वहाँ पे सारी टेस्टिंग वेस्टिंग हो गई गांव में। हम लोगों ने किया ये था, एक बंदा हमारा होटल पे रुका था, तीन लोग हम लोग गए थे। प्लान ये था कि इनका भी एक बंदा आएगा होटल पे रुकेगा, सेफ्टी साइड, कि हम लोग तीन के साथ कुछ गलत नहीं होना चाहिए। हमारा भी एक बंदा होटल पे रहेगा, वहाँ पे चेकिंग करेंगे। चेकिंग करने के बाद हम तीन गए थे, तीन में से एक बंदा वहाँ पे रुक जाएगा, वो सामान जो पैक किया रहेगा उसके साथ, और हम दो लोग रिटर्न आएंगे होटल पे, पेमेंट वेमेंट फिर लेंगे और वहाँ से फिर वो बंदा सामान के साथ और इनके लोग मिल के आएंगे एक जगह पे, कोई चौक पे मिलेंगे, वहाँ पे हम इनको पैसा देंगे, वो लोग हमारा वो बर्तन हम लोग वहीं पे चेक करके ले लेंगे और हम लोग अपने रास्ते वो अपने रास्ते। इस तरीके से बात हुई। तो भाई उसका जब टेस्टिंग किए तो लाइव बता रहा हूँ, हर टेस्ट पास हुआ उसमें, यानी Rice भी वो खींच रहा था और Rice टू Rice भी खींचा था। इसके अलावा वो बैटरी को भी डाउन किया था, फिर इसके अलावा एंटी आयन का भी काम किया था। यानी जो भी टेस्टिंग थी वो टेस्टिंग का पूरा वीडियो वीडियो बना के लाइव मैंने मेरे हाथ से बनाया था। और भी हम लोग तीन लोग थे, सबका वीडियो उसमें आ गया था। आज भी मेरे पास वो वीडियो होगा कोई लैपटॉप में या मेरे कोई हार्ड डिस्क में। तो पुराने से पुराने डेटा मैं रखे रहता हूँ, चाहे वो किसी से कोई कॉलिंग पे बात हुई हो वो भी डेटा मेरे पास होता है। तो <clears throat> अब भाई वो जब हुआ टेस्टिंग वेस्टिंग, तो यहाँ से जो लोग जिन्होंने इन्वेस्टमेंट किया था उसी को हम वीडियो भेज रहे थे, तो उनके आगे क्योंकि बायर थे तो उन लोगों ने पास कर दिया, बोले हाँ चीज़ सही है, आप लेके आ जाओ, आप लोगों ने अपने आँख से देख लिया, फाइनल कर लो। तो हम लोग भी खुश थे कि एक सही डील होने जा रही है प्रॉपरली, मतलब एक सामान मिल गया है जो सुना था कि दस दस साल में लोगों को नहीं मिल पाता है, हम लोगों ने साल भर के अंदर ऐसी चीज़ ढूंढ ली और लेके आ रहे हैं। तो खुशी भी थी बहुत। और या यकीन मानो कि सुबह से हम लोग कुछ नाश्ता पानी कुछ नहीं था, क्योंकि सुबह सुबह जाने की बात थी। जो हम तीन लोग गए थे गांव में, तो वो सुबह सुबह हम लोग पहुँचे थे, शायद चाय नाश्ता करके निकले थे हल्का फुल्का। और पूरा डील होते होते और वहाँ से सामान लेके आ, मतलब ये सब मैनेज करते हुए हम लोगों को फिर ये भी बोला गया था अलर्ट रह के कि जब आप सामान लेके निकलोगे तो ये समझना कि रास्ते में भी ये लोग कुछ फ्रॉड फिर करवाते हैं, वो सामान वापस छीन लेते हैं। तो एक पिक्चर के सीन की तरह मतलब चल रहा था सब मामला। अब हम लोग की भी प्लानिंग ऐसी थी कि हम लोग क्या करेंगे कि कुछ अमाउंट दे के कुछ अमाउंट रोकेंगे और वो बोलेंगे कि होटल पे आपको मिलेगा, और दो लोग हम लोग वहाँ से निकल जाएंगे। तो मुझे जहाँ तक याद है दो ढाई लाख रुपया उनको मैंने दे दिया था उसमें से अमाउंट, ठीक है, ढाई लाख शायद, हाँ ढाई लाख मैंने उनको दे दिया था। अब वहाँ से हम लोग निकले, दो लोग हम लोग निकल गए और एक बंदा पहले ही हमारा होटल पे था और एक बंदा जो पहले सामान के साथ रुका हुआ था उसको भी हमने बोला कि आप भी होटल पे जाओ, जो भी है आप लोगों का पैसा वैसा दे के फाइनल करके आप लोग आ जाओ। तो हम लोग क्या किए, हम लोगों ने ऐसा जाहिर किया कि हम भी साथ में होटल पे चल रहे, लेकिन हम दो लोग सामान लेके फटाफट वहाँ से बस जा रही थी सीतापुर के लिए, तुरंत वो बस में चढ़ गए। चलती स्लो चलती बस में हम लोग चढ़ गए थे, याद है मुझे आज भी। चढ़ने के बाद फिर घबराहट थी कि भाई कैसे वैसे करके, एक बोला गया था सीतापुर जैसे ही क्रॉस कर लोगे सेफ़ हो जाओगे आप। तो इंतज़ार था, वहाँ से शायद साठ किलोमीटर या अस्सी किलोमीटर की रेंज में सीतापुर पड़ता है लखीमपुर से।
तो बहुत इंतज़ार था कि कैसे ये जर्नी क्रॉस हो, कैसे मतलब ये ट्रैक क्रॉस कर ले। और फ़ोन वगैरह बंद कर दिए थे हम लोग। जैसे ही वहाँ पे बैठे तो पहले वो बायर को फ़ोन लगा दिए हमने, सॉरी इन्वेस्टर को, जो भिवंडी से जिन्होंने पैसा भेजा था, कि हम लोग अब गाड़ी में बैठ रहे हैं, दो लोग पीछे हैं, वो लोग भी आएंगे, हम लोग आगे सामान लेके निकल चुके हैं, तो अब फ़ोन बंद रहेगा हमारा। फ़ोन ऐसा भी बोला गया था आपका फ़ोन भी ट्रैक हो सकता है, तो फ़ोन भी बंद रखना है आपको। तो फिर फ़ोन वोन बंद था, हम लोग दो पहुँचे सीतापुर। पहुँचने के बाद वहाँ पे बस स्टैंड पे उतरे। अब वहाँ से लखनऊ के लिए जो बस थी शायद आधे घंटे के बाद थी, तो वो आधा घंटा कैसे मतलब कट जाए बहुत मुश्किल हो रही थी, लेकिन कैसे वैसे वो आधा घंटा भी कट गया। फिर वहाँ से बस पकड़ के हम लोग आगे दो लोग निकल के लख-, लखनऊ के लिए। तो ये लोग पीछे से आए और इन्होंने ये बताया कि भाई वो जो पेमेंट लेने के लिए लोग बाकी का पेमेंट लेने के लिए जो आने वाले थे ना होटल पे, तो बोले यार वो बिना पेमेंट लिए ही चले गए वो लोग। तो बोले ये सीन थोड़ा समझ में नहीं आया। बोले आपस में फिर उनके झगड़े होने लगे वहाँ पे, जो दो ढाई लाख रुपए आपने दिया था उसी में बोले वो लोग बंटवारे में बोले झगड़ा करने लग गए थे। तो बोले समझ में नहीं आ रहा था, बोले वो बाकी का पैसा तो लेने आए ही नहीं वो लोग। तो हम लोग भी बोले तुरंत वहाँ से निकल गए। तो हम लोग बोले चलो अच्छा ही हुआ जो भी हुआ। आ, अब वो लोग पीछे से आ रहे थे, हम लोग पहले जाके पहुँच गए, ठीक है। तो ये होते होते हम लोग लखनऊ पहुँचते पहुँचते कुछ छः बज गया था शाम का। और जैसे ही लखनऊ उतरे थे तो ऐसा लग रहा था कि मतलब बिना कुछ खाए पिए हुए लोग थे हम लोग, लेकिन ऐसा लग नहीं रहा था कि कुछ खाने की ज़रूरत है और एक दो दिन कुछ नहीं भी खाएंगे या कुछ नहीं भी पिएंगे तो कोई मतलब टेंशन वाली बात नहीं थी, क्योंकि ऐसी कोई चीज़ मिल गई थी भाई जिसका करोड़ों रुपया आने वाला था। वो एक्साइटमेंट एक अलग होता है जब आपको नहीं पता होता है ना वो चीज़, और आपको पता है कि इसके पीछे कितनी मेहनत आपने की है लाने के लिए, और फिर उसके बाद वो चीज़ मिल रही है आपको। <clears throat> तो और पिक्चर का सीन जैसे मैं बोल रहा हूँ ना, सारी चीज़ें हो रही थी। उसके बाद एक अचीवमेंट ऐसा लग रहा था कि एक बड़ा अचीवमेंट हो गया हमारे साथ। चलो बहरहाल, और जब हम लोग यहाँ से निकले थे, लखीमपुर से निकले, सॉरी सीतापुर से हम लोग जब निकले थे तो थोड़े ही दूर पे जाके फ़ोन ऑन करके हम लोगों ने फ़ोन कर दिया था भिवंडी। तो भिवंडी वाले जो इन्वेस्टर थे उनको भी इतना एक्साइटमेंट हो गया था कि सामान मिल गया इनका, तो वो डायरेक्ट अर्जेंट बेस में उन्होंने टिकट करके लखनऊ आ गए थे वो। तो अब रात वात में हम लोग सब मिले एक साथ, बहुत सारी बातें हुई। वो पैक था सामान, पैकिंग सामान वैसे ही हम लोगों ने होटल के रूम के कबर्ड में रख दिया था। और फिर पूरी कहानियाँ डिस्कस हो रही थी, किस तरीके से क्या हुआ, कहाँ गए। फिर मैं और जो चाचा थे थोड़ा हम लोग, हमारा कॉलर टाइट हो गया था ना कि हम लोगों ने हिम्मत की और आगे गए हम लोग और लेके आए। तो बहरहाल सब डिस्कशन होने के बाद फिर वहाँ पे रात रुके थे हम लोग। और मॉर्निंग में ये हुआ था कि वो जो इन्वेस्टर थे उन्होंने फिर अपना वो एक को लेके आए थे, तो उन्होंने उस बंदे को हमारे साथ छोड़ा और वो खुद मेरे ख्याल से वापस से फ़्लाइट से चले गए भिवंडी। तो हम लोग अब यहाँ से वाया इससे आ रहे थे, फोर व्हीलर करके, प्राइवेट फोर व्हीलर की थी हम लोगों ने, क्योंकि ऐसा बोला गया था इसको फ़्लाइट में नहीं लेके जाया जाया जा सकता है। फ़्लाइट में अगर लेके जाएंगे तो वो स्कैनिंग जो होती है उसमें बोले ये चीज़, बोले वो रेडिएशन होता है ना उसमें, अगर रेडिएशन हो गया तो फिर बोले वो वहाँ पे तो बोले वो चीज़ गलत हो जाएगी। तो ऐसा सब बताया गया था, या तो ट्रेन से आना या तो प्राइवेट बोले आपको गाड़ी करके आनी पड़ेगी। तो हम लोगों ने ट्रेन का भी रिस्क नहीं लिया था, प्राइवेट गाड़ी की थी, जिसका मुझे याद है आज भी शायद तीस या पैंतीस हज़ार रुपये मैंने, मेरे पास क्योंकि पेमेंट था तो वो पेमेंट में से फिर मैंने वहाँ से हम लोग निकले थे। अच्छा, वो भी वो बंदे ने पूरा हम लोगों को वहाँ तक छोड़ नहीं पाया, उसने शायद मुझे जहाँ तक याद है महाराष्ट्र के बॉर्डर पे लाके हम लोगों को छोड़ा था, उसकी गाड़ी ख़राब हो गई थी। तो फिर दूसरी गाड़ी करके वहाँ से फिर आगे हम लोग पहुँचे थे भिवंडी। और जैसे ही भिवंडी पहुँचे <laughs> तो, तो मतलब एक्साइटमेंट भी था और एक्साइटमेंट को छुपाना भी था और थके हुए भी थे हम लोग। तो बहरहाल सुबह का ही टाइम था शायद, पहुंच गए थे हम लोग। और ये डिसाइड हुआ कि अभी घर पे जाएंगे अपने अपने, और वो सामान मेरे ही घर पे मैं लेके आया था, क्योंकि इन सब में जो ग्रुप था हम लोग का, ये ग्रुप में जो मेन रोल निभा रहा था वो मैं ही था, क्योंकि इन्वेस्टर को भी मैंने कनेक्ट किया था। और ये जो दो लोग थे ये मेरे पहचान वाले के जो ग्रुप में था बंदा उसी के थ्रू आए थे, लेकिन इन्वेस्टर के कनेक्शन में मैं था मेन। तो इन्वेस्टर का भी बोलना ये था और इनका भी बोलना ये था कि चलो फैज़ान तुम्हारे पास ये चीज़ रखो, बिकॉज़ इसमें कैसा है धोखाधड़ी बहुत होती है, क्योंकि बड़ी वो कीमती वाली बात थी चीज़। तो ये लोग भी ये नहीं बोल रहे थे कि आप लोग इन्वेस्टर को दे दो, और इन्वेस्टर का भी ये कहना था कि और किसी के पास नहीं रहेगा, या तो हमारे पास रहेगा या फैज़ान भाई के पास रहेगा। तो फिर डिसाइड ये हुआ कि मैंने ही वो सामान मेरे पास रखा। और फिर <clears throat> अब भाई बात होने लगी आगे बायर लोगों से कि हम लोग सामान लेके आ गए हैं, अब आप लोग आ जाओ। तो ये थी इंदौर इंदौर की टीम। एक तो वो टीम थी जो लखीमपुर में फ्रॉड कर रही थी, जो हमको सामान बेच रही थी। अब इंदौर की जो टीम आ रही थी, <laughs> ये भी टीम एक तरीके की ये पूरी गैंग होती है एक्चुअली, यानी कि इसमें अलग अलग सबका अपना अपना रोल है। अभी अगर हम चाहते ना तो कई लोगों का लाखों रुपया ले सकते थे, इतना हमको भी पता चल गया था। जो मतलब हम लोगों ने चार पाँच छः लोगों ने देखा है। तो होता ये है कि जिन लोगों के साथ गलत होता है ना, वही लोग फिर आगे भी गलत करने लग जाते हैं, ऐसा भी बहुत होता है इस मार्केट में। तो उससे क्या होता है, वो लोग सोचते हैं कि साला कुछ नहीं तो हमारा पैसा रिकवर हो जाए, तो ऐसा भी करने लगते हैं। पचास हज़ार किसी का डुबा दिया, किसी का लाख डुबा दिया, किसी का पाँच लाख डुबा दिया। फिर इनके टीम में पूरे लोग शामिल हो जाते हैं जो बाकायदा ऐसी कहानियाँ लेके आते हैं कि सिर्फ इसमें राइस पुलर नहीं है, बहुत कुछ होता है। इसमें वो सैंड बोआ स्नेक की भी बात होती है, जो डबल इंजन यहाँ पे भिवंडी में बोला जाता है, यानी दो मुँह का सांप जिसको बोलते हैं ना। हालांकि वो दो मुँह का नहीं होता, एक ही मुँह का होता है, लेकिन इसको बोलते हैं आम लैंग्वेज में यहाँ पे। तो ये सब चीज़ें भी होती है और पता नहीं कितनी तरीके की चीज़ें यहाँ पे इस फील्ड में बताई जाती है जो करोड़ों में लाखों में बिकती है। तो जो इंदौर की टीम आई थी उसमें एक भाई साहब एक चेकर थे, बहुत एक्सपर्ट <laughs> लेवल के चेकर बन के आए थे। वो फ़ोन पे बात करने से तो बहुत प्रोफेशनल लग रहे थे, लेकिन हुआ ये था कि जब वो तीन लोग इंडिका गाड़ी लेके आए थे और हम लोग एक ढाबे पे रुके थे भिवंडी के <laughs> तो हंसी आ रही है याद करके। तो फ़ोन पे जब बात हुई थी तो जो भी थे वो शख्स एजुकेटेड है, लेकिन जब फ़ोन से गाड़ी से जब उतरे थे, रात का टाइम था, तो एक बंदा था उसमें से जो वेल इन शर्ट वगैरह करके निकला था और जो दो लोग थे आम से ऐसे ही बाहर आए थे। तो इन्वेस्टर को लगा शायद ये जो इन करके बाहर निकला है यही वो चेकर होगा, प्रोफेशनली बात कर रहा था। तो सब हम लोग ने उनसे ही हाथ मिलाए। तो जब मिलाने के बाद फिर नाम लिया गया तो पता चला कि यार ये वाला चेकर है। <laughs> तो हम लोग एक दूसरे को देख रहे थे, ये चेकर है, चलो ठीक है कोई बात नहीं। आ, मतलब हालात पे नहीं जाते उनका, लेकिन आ, क्या बोलते, नॉलेज बहुत दिखा रहा था वो बंदा, उस क्योंकि उसका एक्सपीरियंस भी था। अब वो चेकर आके फिर बताने लगा, बोले भाई साहब वो अपनी पूरी कहानियाँ बता दिया, आठ दस साल का एक्सपीरियंस, एक से एक डीलिंग बताई उसने कि ऐसा ऐसा होता है, राइस कूलर ये है वो है फलाना है ढिमका है। बोले मोदी जी बोले इस चीज़ को बोले अपने अंडर में ले चुके हैं, ये सेक्ट, ये क्या बोलेंगे, एक कैटेगरी है इस टाइप की, जो इस टाइप की कोई चीज़ मिलती है तो बाकायदा बोले पीएम हाउस में ये चीज़ बतानी पड़ती है, उस लेवल की बोले सीक्रेट चीज़ होती है ये। तो तब बोले फिर वो डीलिंग होती है नासा वासा के साथ। तो बोले बहुत उन्होंने हाई फाई बातें की, बताई, और बातें जब कोई सुनेगा, पढ़ा लिखा भी कोई होगा, एजुकेटेड भी होगा, तो बोलेगा बात में तो दम है। अरे यहाँ तक उन्होंने <laughs> राइस पुलिंग के बारे में बता दिया। एक कंट्रोवर्शियल बात मैं बोल रहा हूँ, हंसी हंसना नहीं चाहिए, लेकिन अगर उस फील्ड में कोई होगा ना तो उसको भी सोच में ये बात डाल देगी, शायद वो भी सोचेगा यार लॉजिक तो लग रहा है ये बात में। तो बोला ये गया था कि जो बाबरी मस्जिद गिराई गई थी, तो बोले वो गिराई क्यों गई थी आपको नहीं पता है? बोले वो हुआ जो भी था, एक्स वाई जेड रीज़न था उसमें, बताने के लिए कुछ था। बोले एक्चुअल में बोले वो जो मस्जिद का जो गुंबद था उसके ऊपर बोले जो एक बड़ा सा बोले जो मेटल लगा हुआ था, वो मेटल में आसमान से जब बिजली गिरी थी, बिजली गिरने से उसमें इतना वो आरपी का रेडिएशन पावर आ गया था कि कुछ प्लेन्स उसके आसपास से गए थे, तो वो रेडिएशन के वजह से बोले उसमें झटका लग गया था। तो फिर जब इन्वेस्टिगेट किया गया तो पता चला कि वो बाबरी मस्जिद का जो ऊपर का है उसके अंदर वो बोले पावर आ चुकी है। तो बोले अब गवर्नमेंट को वो निकालना भी था, मैं गवर्नमेंट या जो भी लोग थे, मैं किसी का मतलब ये नहीं कर रहा हूँ, फेवर या इन फेवर की बात नहीं कर रहा हूँ। तो उनको ये था कि भाई मतलब सब के सब मतलब मिले हुए थे और बोले इस तरीके से बोले अब निकाला कैसे जाए उसको। तो बोले फिर ये सारी कहानी हुई। तो कुछ टाइम के लिए हमको भी, मेरे को पर्सनली बोलूँ ना, उसके बाद में लॉजिक लग रहा था कि शायद हो सकता है इस तरीके से कुछ किया गया हो, क्योंकि बहुत से ऐसे काम हो जाते हैं जो बताया कुछ जाता है और बैकग्राउंड में कुछ होता है। तो आज हंसी आती है सोच के कि <laughs> मतलब किस तरीके से बेवकूफ़ कहाँ कहाँ पर बनाया जाता है। अच्छा, फिर इसमें इस तरीके से भी होता है कि कुछ ओरिजिनल आरपी इतने पावरफुल होते हैं, बाकायदा उसको रेडिएशन ना लगे इस बेस पे एक किट में रखा जाता है। फिर वो किट जो होती है ओपन करने के लिए कोई चेकर आएगा, चेकर आने के लिए, चेकर या टेस्टर बोलते हैं उसको, टेस्टिंग करने वाला बंदा आ, बहुत ही उसकी फ़ीस होती है हाई फाई, किसी को पाँच लाख बताई जाती है, किसी को दस लाख, आदमी देख के बात की जाती है, एक एक करोड़ की भी बात की जाती है। और लोग देते भी हैं, जिनके पास पैसा होता है लालच में आके भरोसा करके पैसा दे देते हैं। तो वही इनका मेन मकसद रहता है, ये सारी चीज़ें से पैसा ये लोग हमसे लेते रहते हैं, टेस्टिंग के नाम पे, या कहीं जाना है, कोई सामान लाना है, उसको पैसा देना है, ये करना है, वो करना है, यही नाम पे आदमी देख के किसी से पाँच पाँच हज़ार रुपये लेते रहते हैं, किसी से पचास पचास हज़ार लेते रहते हैं, किसी से दो पाँच लाख रुपया, ये इनका फ्रॉड चलते रहता है। तो अब वो जब लोग आए, रात हो गई थी, तो सुबह प्लान हुआ कि भाई इसको हम अब चेक करेंगे सुबह आराम से। तो जब सुबह उसको चेक किए तो उसको एक प्लेन पेपर पे रखा गया, ग्लास रखा गया और कुछ Rice जो बंदा आया था तो वो Rice उसने खोल के रख दिया। अब जैसे ही Rice उसने रखा, उसने घड़ी देखना स्टार्ट किया, दस पंद्रह सेकेंड ही हुए होंगे तो उसने बोल दिया कि भाई ये आप लोगों के साथ फ्रॉड हो चुका है। तो हम लोग बोले कैसे, मतलब हम लोग जो लेके आए थे वो लोग, तो बोले ये काम नहीं करेगा बोले अब। तो बोले देख लो आप, रुक लो बोले कितना भी टाइम, क्योंकि हम लोग को याद है हम लोगों ने जब वहाँ पे चेक किए थे तो तुरंत Rice नहीं खींचा था, उसको टाइम गया था, एक दो मिनट के बाद वो Rice खींच रहा था। तो मैंने बोला यार वहाँ पे ऐसा नहीं हुआ था, दो तीन मिनट लगा था, तो थोड़ा रुको। बोले दो तीन मिनट नहीं, दो तीन घंटा रुक जाऊँगा, देख लेना बोले आप, कुछ नहीं होने वाला इसमें।
तो वाकई ऐसा हुआ, पाँच मिनट हो गया, दस मिनट हो गया। अब दस मिनट के बाद हम लोग को भी समझ में आ गया इसमें कुछ हो नहीं रहा है। तो जो भी एक्साइटमेंट था, जो भी बातें थी, वो सारी की सारी इधर ही रह गई। और फिर एक नई कहानी स्टार्ट हुई वहाँ से। वो जो इंदौर का ग्रुप आया था वो बोला यार आप लोगों के साथ जो हुआ ना, इसको बोलते हैं भानुमति। एक नया वर्ड सुनने मिला, यानी नज़रबंद जैसे बोलते हैं ना, जादू टाइप का जो होता है, बोले इस टाइप का बोले नज़रबंद बांधा जाता है बाकायदा। बोले आपको चीज़ें होती हुई दिखेगी, लेकिन बोले वो सब एक फ्रॉड होता है। तो बोले ये बहुत होता है मार्केट में, तो आप लोगों के साथ भी यही हुआ है। तो अब पहली बार समझ में आया कि भाई इसमें ऐसा भी होता है, मतलब चीज़ तो हम लोग सामने चेक करके लेके आ रहे हैं और उसके बाद ये चीज़ हुई है। तो फिर वो जो लोग थे, दो तीन लोग जो आए थे इंदौर से, उसमें से एक बंदा बोलने लगा भाई बोले चलो बहरहाल बोले बर्तन तो बड़ा, वो जो आपका जो गिलास है बड़ा बोले पुराना है, इस पे बोले हम डुप्लीकेट आरपी बना सकते हैं। अब वहाँ से एक नई कहानी शुरू कर दिया भाई साहब ने। अब बोले ये डुप्लीकेट आरपी क्या होती है? भाई बोले डुप्लीकेट ऐसा है कि केमिकल से कुछ ये चीज़ बनती है, सेम बोले Rice खींचने का काम करेगी, सारे टेस्ट देगी, लेकिन उसकी लाइफ बोले बहुत कम रहती है, दस पंद्रह दिन की कोई लाइफ होती है उसकी। लेकिन उसको बनाने का खर्चा आता है, शायद उसने दो लाख या डेढ़ लाख रुपए उसका खर्चा बताया था, मेरे ख्याल से दो लाख बताया था, क्योंकि जो हम लोग का ग्रुप था उसमें से एक लाख रुपया दिया गया था और वो इन्वेस्टर ने एक लाख रुपया मिला के ऐसे दो लाख करके फिर ये बंदे को भी दिया गया था कि भाई ठीक है अब कुछ नहीं तो तू डुप्लीकेट ही बनवा ले कम से कम। बोले हमारे पास है, इसका कारीगर बनवा के दे देगा। इंदौर में खंडवा, खंडवा करके एक कोई है एरिया, वहाँ पे बोले इसका कारीगर है वो बना के दे देगा, एक से डेढ़ महीने में अपना काम हो जाएगा। और बारिश का टाइम चल रहा था और उस पीरियड में वो फिर जब लेके गया, काम स्टार्ट किया, तो बोले पंद्रह दिन में बन के मिल जाएगा। तो बोले भाई वो केमिकल वेमिकल लगा चुका है, लेकिन हो ये रहा है कि धूप ही नहीं निकल रही है। बोले इसको दो दिन की धूप चाहिए, धूप मिलेगी तो बोले होगा। और इत्तेफाक देखो, उस उस साल की बात बता रहा हूँ, वाकई में धूप नहीं निकल रही थी, भले ही बारिश रुक जा रही थी, धूप नहीं निकल रही थी। हम लोग बाकायदा ऑनलाइन भी चेक करते थे कि खंडवा का अभी जो चल रही है पोजीशन, रेनिंग वाली क्या चल रही है, यहाँ की चेक करते थे, इंदौर की चेक करते थे, तो पता चलता था यार वाकई में वहाँ पे धूप तो निकल नहीं रही है। तो ऐसा करते करते फिर वो केमिकल भी ख़राब हो रहा था, फिर पैसा दिया जा रहा था कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा पैसा। तो ऐसा करते करते मेरा खुद का और उस तीन चार पाँच महीने में और मेरे जो साथ वाले थे दोनों का मिला के लगभग एक डेढ़ लाख रुपए और हम लोगों का ख़र्चा हो गया था वही चीज़ बनवाने के लिए। लेकिन बाद में समझ में आया कि ये बनवाने वाले लोग भी हम लोगों के साथ फ्रॉड कर रहे थे, लेकिन हम लोग पकड़ नहीं पाए।
तो बहरहाल उस चीज़ को फिर छोड़ दिया हम लोगों ने, जो हो गया हो गया। लेकिन और भी बहुत सारे एक्सपीरियंसेस है इसमें। ये तो मैंने सिर्फ एक आप लोगों को एक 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 बात बता दी, लेकिन इसमें और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जिसको हम लोगों ने आजमाया बाकायदा। वो चीज़ भी लाई गई, मैं मैंने लेके आया था भिवंडी। लेकिन जब मुझे पता चला कि ओरिजिनल चीज़ लाने के बाद भी, जैसा वो लोग मांगते हैं वो चीज़ लाने के बाद भी वो नहीं बिक रही थी, उसमें भी फ्रॉड करने के लिए देखा जा रहा था कि यार वो बॉम्बे से कोई कंपनी वाला आ रहा है, उसको पाँच दस हज़ार देना पड़ेगा, ऐसा होगा वैसा होगा। तो मैंने वहाँ पे मुझे समझ में आ गया, मैंने एंड किया चैप्टर। मैं बोला ये सिर्फ टोपी घुमाने का काम है, पाँच दस हज़ार से लेके लाख दो लाख पाँच लाख दस लाख की ये लोग टोपी घुमाते हैं। ना इसका कोई बायर होता है, ना कोई ये नासा वासा ख़रीदती है, ना ही इसमें कोई रियल रियलिटी है। ये सिर्फ एक कहानियाँ बनाई गई है और लोग सिर्फ इसमें उलझ जाते हैं, क्योंकि वो लोग इस तरीके से आपसे सारी चीज़ें डील करते हैं। बाकायदा उसमें टेस्टर आता है, बाकायदा कंपनी के लोग आते हैं और सर्टिफिकेट वगैरह भी होता है इसमें, जो रेडिएशन का सर्टिफिकेशन उसमें डिटेलिंग होती है। फिर उसके अलावा उसमें लिखा होता है सारी चीज़ कि जो आरपी है उसके अंदर क्या पावर है, कितना उसका आ, कितने दूर से वो चावल खींच सकता है, आर टू आर क्या है, आ, ये सारी चीज़ें। तो आप अगर देखोगे तो नासा वासा का उस पर certificate, D R D O sorry D R D O का उस पर लाइसेंस वाइसेंस ये सारी बातें होती है। तो बहुत कुछ ताम जाम होने के बाद फिर ये समझ में आ गया था कि ये लोग सिर्फ फ्रॉड करते हैं। और उस पीरियड में जो छः सात महीना जो बन रहा था ना, उसी पीरियड में वो जो चेकर आया था उसने मेरे जो पहचान वाले इन्वेस्टर थे उनको इतना इम्प्रेस कर दिया था बंदे ने कि उसके चक्कर में उन्होंने, मेरा अंदाज़ा है कम से कम पाँच लाख रुपया और उन्होंने डुबा दिया होगा। कहीं पे लाख, कहीं पे पचास हज़ार, कहीं पे दो लाख, कहीं पे ऐसे करके उन्होंने कहीं कम से कम मुझे बताया नहीं, लेकिन मैं मुझे मालूम है एक दो केस तो मेरे सामने ही हुए। तो चार पाँच छः लाख रुपया उनका और कम से कम गया होगा, ज़्यादा ही गया होगा, पाँच लाख से कम तो गया नहीं है। तो ये लोग इस तरीके से करते हैं, जो जिसको जैसा मिल जाए बकरा फंसाते रहते हैं, उसको कहानियाँ सुनाते हैं और अपना मतलब उल्लू सीधा करते रहते हैं लोग। तो अगर करना होता तो भाई हम भी करते, क्योंकि हमको भी नॉलेज हो गया था। लेकिन मैं तो जब देखा कि ये चीज़ बिकती नहीं है तो मैं वो लाइन से हट गया। आज भी वो लोग, बहुत सारे लोग हैं जो इस फील्ड में कोशिशें कर रहे हैं, लेकिन मैं उनको कुछ बोलता नहीं हूँ। क्यों? क्योंकि उनको शायद ये लगता है कि है ऐसी चीज़। अब जो जो आदमी के दिमाग पे भाई मतलब लालच बैठ गई है तो वो नहीं हट सकते। तो कुछ बेचारे आज भी मतलब उम्मीद में फंसे हुए कि कहीं से काम उनका हो जाएगा, और कुछ तो खुद ही फ्रॉड करने लग गए। तो वो लोग को तो मैं ये बात बोल भी नहीं रहा हूँ कि आप लोग फील्ड छोड़ दो, क्योंकि आपकी नीयत ही ख़राब हो गई है तो आप फ्रॉड करते रहो।
क्योंकि ऐसे भी फ्रॉड वाले मिले हमारे साथ में। वही बंदे का पैसा मुझे याद है, एक जगह भेजा गया था, इधर पे धुलिया पड़ता है, धुलिया नाम से धुले करके बोला जाता है, वहाँ से कुछ सामान लाने के लिए आ, दो केस हुए। एक केस में दो लाख गया बेचारे का, वही इन्वेस्टर का, और एक लाख एक भिवंडी का ही बंदा था, उसने बोला कि वो चीज़ मैं ला के दूंगा आप लोगों को, बस बोले आप लोग एक लाख रुपए दे दो, काम हो जाएगा। तो मुझे अच्छे से याद है, उसने एक उसके ऑफिस के बाजू में आंगड़िया का ऑफिस रहता है, यानी कि हवाला जिसको बोलते हैं, वो चलता था वो टाइम पे, अब चलता है या नहीं पता नहीं। तो हवाला से जो पेमेंट भेजा जाता है, तो उसने यहाँ से पेमेंट डाला और सामने वाले ने बोला हाँ मुझे मिल गया। लेकिन मुझे याद है मैं साथ में था, उसने सिर्फ पचास हज़ार ही भेजा था, लाख रुपए जबकि उसको दिया गया था, और पचास हज़ार रुपया उसने दिया नहीं था। अंगड़िया वाले से उसकी पहचान थी, तो दिया तो उसने एक लाख मेरे सामने ही था, ले सॉरी पचास हज़ार मेरे सामने ही था, पचास हज़ार नहीं दिया था उसने। तो जब वो वो लाख रुपया भी डूबा तो मैंने उनको बोला था कि भाई मेरे सामने की बात बता रहा हूँ कि उसने पचास हज़ार ही दिया है, दोनों का गेम है, पचास उसने लिया पचास इसने लिया, आपको बेवकूफ़ बनाया गया है। तो जो लोग को नहीं समझ में आता है वो शायद आज भी कुछ ना कुछ पैसा डुबा रहे होंगे, लेकिन हमको समझ में आ गया था। तो ये एक कहानी मैंने वो डेढ़ साल के पीरियड में से एक मेन कहानी उठा के आपको बताई, लेकिन ऐसी और भी छोटी मोटी बहुत सारी कहानियाँ हैं उसमें। कहानियाँ यानी कि जो प्रैक्टिकल हुआ है हमारे साथ, ठीक है। लेकिन वो लोग ऐसी कहानी बना के हमारे सामने रखते हैं कि आ, सुनने वाले को कहीं ना कहीं बिलीव हो जाता है। मेरे को ऐसा बिलीव हुआ था कि ये चीज़ अगर है तो मैं इसके डेप्थ तक जाऊंगा कैसे भी। तो मैंने जैसे बीच में कहा कि मैं कोई भी काम डेप्थ तक जब तक मैं पहुंचता नहीं हूँ डेप्थ में, जब तक सारी चीज़ें समझ नहीं आ जाती तब तक वो काम करता हूँ या छोड़ देता हूँ फिर उसके बाद। तो जब मुझे समझ में आ गया, मैंने एक दिन भी फिर उसके बाद ना उन लोगों से मिला ना उससे रिलेटेड किसी से बात किया, मैं हट गया वहाँ से। जो भी था मैं बोला ये फ्रॉड फील्ड है, इसमें कोई काम वाम होता होता नहीं है। तो ऐसी भी एक डेढ़ साल की पीरियड की जर्नी रही, लेकिन उसमें सीखने बहुत मिला। इतना सीखने मिला कि पैसे के लिए, हज़ार हज़ार रुपए के लिए कैसे लोग एक दूसरे से झूठ बोलते हैं, कैसे लोग फ्रॉड करते हैं। एक होता है मजबूरी में कोई कर रहा होता है और एक होता है जानबूझ के कोई किसी के साथ कर रहा होता है। तो जानबूझ के करने वाले मैंने ऐसे भी देखे जो हज़ार हज़ार रुपये के लिए, दो दो हज़ार रुपये के लिए, मतलब एक बहुत बड़ा ट्रस्ट खो देते हैं एक दूसरे के साथ। तो ऐसा भी करते हुए देखा मैंने। तो बहरहाल आज भी लोग ऐसे कर रहे हैं, बहुत से लोगों का इसमें आज भी छोटा मोटा बोलते हैं ना काम होते रहता है। कोई किसी को पचास हज़ार में डुबा रहा है, कोई किसी को एक लाख में डुबा रहा है, और लोग डूब डूबने के बावजूद भी लगे हुए हैं।
तो ये अलर्ट मेरे मेंबर्स के लिए है कि ऐसे कोई चक्कर में अगर आप हो तो बच जाओ। ना ही कोई इस टाइप का कोई राइस पुलर ओरिजिनल होता है। अगर मिल भी जाए तो इस टाइप की भी धोखाधड़ी हो सकती है, जो मैंने बताया कि प्रैक्टिकल लाइव टेस्टिंग के बाद भी वो चीज़ आने के बाद वो चीज़ फ्रॉड निकली, ठीक है। तो ये सब चीज़ें बहुत कुछ इस फील्ड में होती है। शायद मैंने उस फील्ड का हंड्रेड परसेंट तो नहीं देखा, लेकिन इतना कहूँगा फोर्टी फिफ्टी परसेंट मैंने वो फील्ड का देख लिया था प्रैक्टिकल। तो उसमें बहुत कुछ है। फिर ये जो सिक्का मैं अभी आपको दिखा रहा हूँ ना, एक कारीगर ऐसे भी मिला था। कारीगर बोलते हैं एक आम लैंग्वेज में, या आप उसको बोल सकते हैं कि कोई एक आ, इसका बनाने वाला। तो उसने बोला था कि मैं सिक्के को इस तरीके से बना के दे सकता हूँ कि वो एंटी आयरन टेस्ट पास करवा देगा। इसके अलावा नील का इसमें एक टेस्ट होता है, जो नील होता है ना, जो कपड़े में डाला जाता है, ब्लू कलर का नील, तो इस सिक्के को पानी में रखा जाता है, फिर नील के चार पांच बूंद, आला बोल लो आप, आला भी बोला जाता है ना, आ, आला वगैरह इसमें डाला जाता है, नील डाली जाती है, सॉरी आला बोलते हैं या पता नहीं उसको। तो वो नील के अगर आप पानी के ग्लास में इसको रख के अगर नील के चार पांच बूंद डाल दोगे तो एक मिनट के अंदर अंदर वो पानी को वापस क्लियर कर देता है, ब्लू से वापस से पानी अपने इस पे आ जाता है। तो वो भी एक तरीके का फ्रॉड है, केमिकल यूज़ किया जाता है उसमें, लेकिन देखने वाले को ये लगेगा यार वाकई में कोई चमत्कारी ये सिक्का है जिसके अंदर वाकई में कोई पावर है और बहुत दुर्लभ कोई सिक्का है जिसकी वाकई में कोई पेमेंट लाखों या करोड़ों में मिल सकती है। तो ये वो सिक्का था जो मैंने यहाँ मार्केट से ही ख़रीदा था। ऐसे बहुत सारे सिक्के आपको मार्केट में मिल जाएंगे। राम दरबार सिक्का मिलेगा, ऐसे हनुमान जी का फ़ोटो बना हुआ मिलेगा, है ना। अब East India कंपनी का अगर मैं अभी जब सही से काम करने लगा तो पता चला मुझे एक्चुअल में East India कंपनी के सिक्के तो 1935 से छपना स्टार्ट हुए, ठीक है। हालांकि 34 का एक तराजू वाला भी आता है, लेकिन एक्चुअल जो बोलेंगे फ्रोज़न ईयर 35 का है। तो ये 1806, 1717 इस टाइप के बहुत सारे ईयर डेट वाले पुराने सिक्के रहते हैं जो कि ये लोग खुद बनवा के लेते हैं। और ये बहुत जगह मंदिरों के बाहर, बहुत जगह मस्जिदों के बाहर ये इस टाइप के सिक्के आज भी बिकते हुए नज़र आएंगे आपको। तो ये वो सिक्का था, उस टाइम पे लिया हुआ सिक्का था, आज मिला तो मैंने सोचा क्यों ना आज ये कहानी पूरी बता दी जाए। तो ये कोई मैं स्क्रिप्टेड बात नहीं कर रहा हूँ, जो प्रैक्टिकल हुआ है हंड्रेड परसेंट वही बता रहा हूँ। तो बताने का मकसद सिर्फ ये है कि भाई ऐसे फ्रॉड से बचो। अब ऑनलाइन में जो फ्रॉड हो रहा है, जो हम अब कम कर रहे हैं न्यूमिस्मेटिक में, तो इसमें फ़ीस के नाम पे, आरबीआई के नाम पे कंपनी के नाम पे, ओल्ड कॉइन बायर के नाम पे बोल करके आप लोगों से हज़ार दो हज़ार से लेके लाख लाख रुपए तक लिया जाता है। और आप लोग यही सोचते हो कि शायद ओल्ड कॉइन हमारा बिक जाएगा, जबकि ओल्ड कॉइन बिकता नहीं है, रेयर कॉइन बिकता है, दुर्लभ सिक्के बिकते हैं, दुर्लभ नोट बिकती है, दुर्लभ चीज़ें बिकती हैं। आप कोई भी एक एग्जीबिशन अटेंड करो, अटेंड करके सिर्फ देखने जाओ। अभी जैसे दिल्ली में एग्जीबिशन लगने वाला है तो आप देखने जाओ, फिर कोलकाता कोलकाता में हो चुका है, और ऐसे जहाँ जहाँ एग्जीबिशन लगेंगे, पूना में मैं ख़ुद इंशाल्लाह जाने वाला हूँ, तो अगर वहाँ गया तो वहाँ पे ये सब बातें भी डिस्कस होगी और बहुत सारी हम एक्चुअल में न्यूमिस्मेटिक पे बात करेंगे। तो ऐसी कुछ कहानियाँ हैं, आज भी लोग कर रहे हैं, आज भी फ्रॉड हो रहा है, चाहे ऑनलाइन से। अच्छा, इसमें कोई एक चीज़ नहीं है, बहुत सारी चीज़ें। सिक्के और बर्तन की तो एक मतलब उसमें बेस है, लेकिन ऐसे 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 चीज़ें हैं उसमें जो मतलब बोली भी नहीं जा सकती वीडियो में कि भाई ऐसे भी कुछ काम होते हैं। तो वो जब लोग मिलते हैं ना आपको, जब वो लोग टकराने लगते हैं तो वो नया नया कुछ तुक्का लेके आ जाता है आपके पास। अभी बीच में ये सुनने में मिला था रेड मर्क्यूरी के बारे में, बहुत अफवाह चली थी। वही बंदे मुझे टकराए थे लगभग दो ढाई साल के बाद, तो बोले अब मार्केट में भाई रेड मर्क्यूरी चल रहा है, जो इन्वेस्टमेंट किया था ना जिन्होंने, उनकी बात कर रहा हूँ। तो वो बता रहे थे कि कुछ रेड मर्क्यूरी का काम चल रहा है, बोले बहुत धूम से लोग ढूंढ रहे हैं, लाखों करोड़ों में बिक रही है। तो मैं तो जब भी इंटरेस्ट नहीं लिया, इत्तेफाक से मैंने जब न्यूमिस्मेटिक पे थोड़ा और काम स्टार्ट किया यूट्यूब पे अपलोड करना, तो एक वीडियो आया था मर्क्यूरी वाला, मैंने देखा भी, एक बंदे ने बहुत अच्छे से उसके बारे में डिटेलिंग बताया है, समझाया है कि किस तरीके से वो फ्रॉड है रेड मर्क्यूरी का काम भी। वो मुझे पहले से पता था, लेकिन वीडियो देख के और कंफर्म हो गया। तो ऐसे ही एक वीडियो मैं अभी आप लोगों को बताने जा रहा हूँ। अगर इन चीज़ों को जो मैंने बोला है आपको प्रैक्टिकली सुनना है, इन्होंने तो रिसर्च बेस्ड बोला है, मैं तो प्रैक्टिकल बता रहा हूँ जो मेरे साथ हुआ है। ये देखिए, राइस पुलर फ्रॉड नाम से ये वीडियो है, राइस पुलर की सच्चाई, चमत्कारी बर्तन मूर्ति स्कैम इन इंडिया, ग्लोबल ज्ञान नाम से ये चैनल है और ये वीडियो है। मैं स्पेशली ये वीडियो को आप लोगों को देखने कहूँगा, बाकी तो मुझे नहीं पता इनके क्या क्या वीडियो है, मैंने सिर्फ ये वीडियो देखी है। लेकिन ये कहूँगा इन्होंने जो बोला है इस वीडियो में हंड्रेड एंड टेन परसेंट उन्होंने सही बताया है, एक भी चीज़ उनकी गलत नहीं है, रिसर्च परफेक्ट है उनकी, ठीक है। तो ये वीडियो को यहीं पे एंड करता हूँ और अपडेट्स तो आती रहेगी, कुछ ना कुछ मैं डालते रहूँगा, प्राइसिंग से रिलेटेड वीडियो आती रहेगी, मेंबर्स जो बन रहे हैं उनके लिए भी कुछ ना कुछ अपडेट आती रहेगी। लेकिन इस टाइप के वीडियो को देखना और ज़्यादातर लोगों तक इसको पहुंचाना बहुत ज़रूरी है। मेरे जो बातें थी मैंने प्रैक्टिकल बता दी, ऐसा कुछ भी हुआ था। और भी बहुत सी बातें हैं, हो सकता है कभी कुछ ऐसा मौका मिल जाए तो वो टॉपिक फिर लेके हम उस पर भी मैं बताऊंगा कि ऐसा भी हुआ है कभी, ठीक है। आज के वीडियो को यहीं पे एंड करता हूँ। एक घंटे की वीडियो बन गई, पता नहीं कोई देखेगा नहीं देखेगा, लेकिन देखना ज़रूरी है, इम्पॉर्टेंट है मेरे हिसाब से। लोग देखें इसको और अवेयरनेस अपने लिए ले, इससे फ़ायदा उठाए कि हो सकता है आप में से कोई ना कोई इसमें ऐसा फंस रहा हो या फंस चुका हो तो वो इससे बाहर निकल जाए इस वीडियो को देख के। ठीक है, चलिए बाय।